आज के इस संदर्भ में हम प्रवेश करें उससे पूर्व मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि दो बार शक्ति पर्व, जिसे हम नवरात्र कहते हैं, वह भारत की परंपरा के अनुसार मनाने के लिए बहुत सारे व्रत लोग करते हैं, बहुत सारा त्याग करते हैं, अनेक तरह के तप करते हैं लोग, श्रृंगार को छोड़ देते हैं, ज़मीन पर सोने लग जाते हैं, अपने स्वाद को छोड़ते हैं और इन दिनों में व्यक्ति खान पान में भी शुद्धता अपनाता है और उसके भावनाओं में भी पवित्रता आती है। उन्हें जो है चारों ओर छोटी सी कन्या के अंदर भी देवी का रूप दिखाई देता है, ममतामयी माँ का रूप दिखाई देता है, जिससे ये पता लगता है कि दुनिया में गंगा से भी पवित्र यदि कुछ है तो माँ का दूध और उसकी ममता और उसका प्यार है। आसमान से भी ऊंचा अगर कुछ हो सकता है तो कहते हैं वो पिता का अरमान है। और जिसके प्रेम में निश्चलता है, खोट नहीं है कोई, देवताओं के प्यार से भी बढ़कर जिसका प्यार है वो केवल माँ का प्यार माना जाता है, जिसे कहा जाता है कि जो कभी कम नहीं होता, हमेशा रहता है। कहा जाता है कि किसी महात्मा का त्याग और बलिदान देखना हो तो माँ की मूरत में देखना, चंद्रमा की शीतलता देखनी है तो माँ में देखना, और रोशनी दिखाने वाले सूरज जो रास्ता दिखाता है, जिसके उगने से सैकड़ों हजारों रास्ते दिखाई देने लगते हैं, तो ज़िंदगी में होप पैदा करके, आश पैदा करके, आशाओं को जगा कर जो हमारे लिए अनेक रास्ते खड़ा कर दे वो माँ ही है। इसलिए भारतीय ऋषियों ने ये कहा कि जीवन की संपूर्णता के लिए तीन चीज़ें जरूरी है, तीन विद्यालय जरूरी है, मातृमान, पितृमान, आचार्यवान, पुरुषो वेद। पहला स्कूल तो माँ का ही है, जहाँ से ममता, प्रेम और संवेदनशीलता सीखी जाती है। जिनके अंदर माँ का वो प्रेम होता है तो वो अपने प्रेम और अपनी संवेदना के साथ दूसरों के प्रति भी संवेदनशील होते हैं। नहीं तो व्यक्ति मशीन बन के रह जाता है, अपना मतलब तो समझ में आता है, दूसरे का कोई ध्यान नहीं आता।
इसलिए ये बात ध्यान रख लीजिए कि पहला विद्यालय माँ का विद्यालय है। लेकिन उसी के साथ जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है और घर से बाहर निकलना चाहता है तो उस समय उंगली थाम कर जो दुनिया दिखाए और अपने कंधे पर बैठाकर संसार की ऊंचाइयों को छूने के लिए उत्साहित करे, वो पिता होता है। जो संसार की ऊंच नीच को समझाता है और ये भी दर्शाता है कि माँ के आंगन में रहकर तुमने प्रेम को तो समझ लिया, लेकिन दुनिया की निर्दयता को भी देख लो। ये दुनिया तुम्हारी माँ नहीं है, दुनिया बहुत कठोर है। इतने निर्मम हैं कि अपना मतलब निकालने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे लोग। पिता इसलिए दुनिया की कठोरताओं से परिचय तो कराता ही है, लेकिन साथ साथ उसे कहता है कि खुद भी मजबूत बनो, साहसी बनो। कायरों के लिए दुनिया नहीं है, बहादुरों के लिए है। जीना अपने ऊपर होता है, अपने कंधों पर अपनी जिंदगी का बोझ ढोया जाता है। दूसरों के कंधों पर तो मुर्दों के ही बोझ ढोए जाते हैं, अर्थियां चलती हैं दूसरों के कंधों पर, जिंदगी तो अपने कंधों पर जी जाती है। इसलिए किसी का भरोसा और किसी की आस, किसी की उम्मीद पर अगर खुशी ठहराओगे तो तुम्हारी खुशी सच्ची नहीं होगी। हाथ पांव चलते रहें, मन मजबूत रहे, अपनी कमाई खुद करने वाले बन जाओ, शिकायतें छोड़ो, जिसने भी थोड़ा साथ दिया धन्यवाद करना शुरू कर दो, और स्ट्रांग होना पड़ेगा, सशक्त, मजबूत, शक्तिशाली, बलवान। दुर्बलताओं को जीतना जरूरी है। ये दूसरा विद्यालय है। तीसरा विद्यालय वो है कि जहाँ से आप अक्षर ज्ञान तो कर लेते हैं, लेकिन जिंदगी जीना जहाँ से सीखने को मिलता है। अक्षर ज्ञान तो शिक्षक करा देगा, वो एक टेक्नोलॉजी दे देगा आपको, टेक्निक सिखा देगा, अक्षरों को सिखा देगा। लेकिन देखने में आया कि पढ़े लिखे होने के बाद, अक्षरविद होने के बाद भी लोगों को जीना नहीं आता। इस लोक को और परलोक को कैसे सुधारा जाए? दुनिया के संबंधों में कुशल हो सकता है आदमी, लेकिन परमात्मा से रिश्ता कैसे जुड़ता है? लोक सुधरे और परलोक सुधरे, इस विद्या का विद्यालय Sadhguru का विद्यालय है।
तो इसी को कहा मातृमान पितृमान, फिर आगे कहा आचार्यवान पुरुषो वेद। आचार्य वाला, गुरु वाला कोई हो जाए, पुरुषो वेद। शतपथ ब्राह्मण में यह ज्ञान दिया गया कि तब व्यक्ति निश्चित रूप से ज्ञानी बनता है। अब यहाँ जो हम लोग देखते हैं कि सदगुरु का विद्यालय मिल जाए तो नसीब वाले को मिलता है, क्योंकि इसमें बड़ा समर्पण चाहिए, इसमें बड़ी वह सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। प्रणिपात भी चाहिए, सेवा भी चाहिए, परिप्रश्न भी चाहिए, समर्पण भी चाहिए। तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। तब जाकर सदगुरु अपना वो रहस्यात्मक ज्ञान देता है जिससे व्यक्ति का कल्याण होता है। और उस ज्ञान को, क्योंकि सामान्य अक्षर तो आप जो है पहले टेप रिकॉर्ड पर सुनते थे, आजकल आपको सोशल मीडिया पर, और छोड़ दीजिए, आपके पास तो एक व्हाट्सएप विश्वविद्यालय है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी इतनी तेज़ी से काम करती है, आपके जागने से पहले आपके लिए रोज़ के लेसन है, आप भी बिना पढ़े आगे फॉरवर्ड करने में लगे हुए हैं। सब एक दूसरे को फॉरवर्ड कर रहे हैं, फूल भी भेजे जा रहे हैं, मुस्कुराहट भेजी जा रही है, होली पर लड्डू भेज दिए हैं लोगों ने, उसने भी आगे से आगे थाल परोस दिया दूसरे को। लेकिन ये ध्यान रख लीजिए, कागज़ पर बने हुए लड्डुओं से कभी भी किसी के होठों पर मिठास नहीं आती। कबीर ने इसलिए कहा था, तू कहता कागद की लेखी, तू तो कागज का लिखा हुआ बता रहा है, मैं कहता आंखन की देखी, मैं तो आंखों का देखा हुआ तुम्हें बताना चाह रहा हूं। सदगुरु वही बताता है। इसलिए गुरु नानक देव ने कहा था, जागो रे जिन जागना अब जागन की बार। ये मनुष्य का चोला, ये जागने की बारी है। जिन्होंने जागना है जाग जाओ, फिर क्या जागे नानका जब सोवे पांव पसार। आखिर में तो तुम्हें नींद आई जाएगी, वो वाली नींद जब कभी आंखें खोल ही नहीं पाओगे। तो अभी क्यों सो रहे हो, जाग जाओ। उपनिषदों में भी इसी बात को लेकर के कहा। यमराज जब नचिकेता को समझाने लगा कि नचिकेता छोटे से बच्चे हो, पहले तो ये जान लो कि जीवन का रास्ता बड़ा कठिन है, छुरे की धार है, क्षुरस्य धारा निशिता दुरत्यया। जैसे छुरे की धार पर चलता है कोई, राजस्थान में तलवारों की धारों पर नृत्य करती हैं महिलाएं, पुरुष, अद्भुत नृत्य होता है।
लेकिन धार को कैसे रखना है तलवार की और पाँव को कैसे रखना है, इसी की तो ट्रेनिंग होती है। छुरे पर भी चला जा सकता है, लेकिन कुशलता चाहिए, बहुत सदा हुआ पाँव, थोड़ा टेढ़ा होते कट कर गिर जाए आदमी। उन्होंने कहा कि जिंदगी बहुत तीखी छुरे की धार पर चलने के समान है। क्या करना है? उत्तिष्ठत जागृत, उठो। अब ये उठने वाली बात जो कही गई वो बड़ी अद्भुत है। वहां कहा गया उठो, जागो, और जो प्राप्त करने के लिए आए हो निबोधता, उसको जान लो पहले कि ये तुम प्राप्त करने के लिए आए हो। उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान निबोधता। ये यमराज ने उपदेश दिया था जब उसके दरवाजे पर तीन दिन तक वो छोटा सा बच्चा बैठा हुआ था और भूखा बच्चा जब यम के दरवाजे पर, मौत के दरवाजे पर बैठा हुआ है और यमराज वहां था नहीं, बाहर गया हुआ। उपनिषद के ऋषि ने यह कहा कि दुनिया मौत से डर के भागती है, लेकिन कोई मौत के दरवाजे पे जाके खड़ा होकर आवाज़ दे कि मैं आ गया हूँ, तू आ और मिल, तो मौत अपने घर पर नहीं मिलती। फिर वो भी अपना दर छोड़ के भाग जाती है कि कोई मुझे ललकारने के लिए और मेरे दरवाजे पर आ डटा है। तो दुनिया को बदलने वाले वही लोग हैं जो मौत के भी पंजों को मरोड़ने की ताकत रखते हों। वेदों में इसको कहा मृत्यो पदम योपयंतो यदेत, मौत के पाँवों को खींचकर नीचे गिराते और उस पर पाँव रखते हुए जीने की कामना करो, तब तो तुम बहादुरी से जी सकोगे। डर कर भागने वालों के लिए जिंदगी नहीं है। बड़ा अद्भुत ज्ञान है। इसलिए पहले ये कहा गया उत्तिष्ठत, उठो। क्यों उठो? मतलब जहां तुम हो, जिस स्थिति में हो, जिस परिस्थिति में, उससे ऊपर उठना शुरू करो पहले। जहां जी रहे हो, जैसी स्थिति में जी रहे हो, उसमें पड़े मत रहो। नहीं, मेरी तो जिंदगी ऐसी, मेरा तो नसीब ऐसा, मेरे साथ तो यही होता है, मैं कितनी भी कोशिश कर लूं, हार के थक कर के बस यही सब होना होता है। कोसता चला जाए अपनी किस्मत को आदमी, तो कभी भी उसकी ज़िंदगी में कुछ भी बेहतर नहीं हो सकता। बड़े अजीब लोग होते हैं जो कह रहे होते हैं कि मैं तो शर्त लगा लूं कि मेरी किस्मत बदल जाए, मेरा तो साथ बुरा ही होना है। बोले अगर मुझे कोई कब्र खोदने का काम दे दे तो लोग मरना बंद कर देंगे, बोलेंगे इसको काम नहीं मिलना चाहिए।
इतना ज़्यादा निराश हो के कोई बैठ जाए और बोले बदकिस्मती हो तो आदमी ऊंट पे भी बैठ के चले, कुत्ते के डर से कि काट ना ले, कुत्ता वहीं आके काटता, ऊंट पे चढ़ के काटता। अब कुत्ते की इतनी हिम्मत है वहां तक पहुंच जाए, लेकिन जिसने कटवाना है ना, जिसने अपने मन को वैसा बना लिया, उसको तो वहां तक भी मुसीबत आएगी। इसलिए बात ध्यान रख लीजिए कि जब आप निमंत्रण देने ही लग गए, ग्रंथकारों ने बड़े अच्छे ढंग से कहा, बहुत प्यारे रिश्तेदार को जैसे याद करते हो ऐसे तुम अपने दुखों को याद करते हो। ज़्यादा याद करोगे रिश्तेदार को, फोन कर लेगा तो रास्ते में मिल जाएगा, नहीं तो घर में ही आ जाएगा। तो दुख को रिश्तेदार के, प्यारे रिश्तेदार की तरह मत याद करना, नहीं तो कहीं ना कहीं मिलेगा जरूर, नहीं तो फोन करता रहेगा, आया नहीं आया तो भी डराता रहेगा। और अगर ज़्यादा याद करोगे तो तुम घर पर पहुंचोगे पहले बैठा मिलेगा। निकलिए उस परिस्थिति से बाहर। इसलिए जहाँ हो, जिस स्थिति में हो, उससे बाहर निकलने की चेष्टा करो, तभी तुम्हारा कल्याण हो सकता है। इसलिए जागरण का अवसर है। पहले कहा है उत्तिष्ठ तो उठो, और फिर कहा है जागृत जागो। तो इन दिनों जो है जागृति, जागने की बात बहुत ज़्यादा कही है। इसलिए मैंने आपको भगवान श्री कृष्ण का वो संदेश सुनाया था जिसमें उन्होंने कहा, या निशा सर्वभूतानां तस्याम जागृति संयमी। कोई संयमी, कोई साधक, कोई कंट्रोल करने वाला खुद पर, सेल्फ कंट्रोलर कोई भी बन जाए, खुद पर नियंत्रण करने वाला कोई भी बन जाए, बस समझ लेना कि उस व्यक्ति की ज़िंदगी में अंधेरी रात नहीं रहती, उसकी तो रात में भी उजाला है। वो तो हर परिस्थितियों में बाहर निकलने की स्थिति पैदा कर सकता है। इसलिए सबसे पहले तो मैं सभी से ये निवेदन करूंगा कि बहुत अच्छी अच्छी बातें हमें पसंद आती हैं और हम लोग सुनते भी हैं और मज़ा भी आता है, और सत्संग सुनने के लिए हम लोग सत्संगी भी बन जाते हैं। तो पसंद करने वाले अच्छी बातों के आप बन गए, अच्छी बात है, पर इतने से बात नहीं बनती। अच्छी बातों को पसंद करने से ही आप अच्छे नहीं हो जाते। इसके बाद अगला प्रयोग शुरू हो जाता है जब आप उन अच्छी बातों के पॉइंट्स नोट करने के साथ साथ अपने हर दिन के ब्रह्म वेला में, अमृत वेले में अपने ऊपर प्रयोग करना शुरू करते हैं। जब आप निश्चय करते हैं कि ये सप्ताह या ये 21 दिन ये सप्ताह करें, पखवाड़ा करें, या 3 सप्ताह का जो मनोवैज्ञानिक नियम है, एक 21 दिन के लिए एक नियम ले लिया हमने।
कहते हैं नेम और प्रेम ये दोनों इंसान को बहुत ऊंचा उठा देते हैं। प्रेम पूर्वक कोई नेम नियम लिया जाए और नियम लेकर फिर उसे प्रेम पूर्वक निभाएं और प्रेम का भी कोई नियम रखकर चलें। जिसके प्रति प्रेम है उसको लूटने की कोशिश मत शुरू कर देना। इससे मुझे क्या-क्या फायदा हो जाए, क्या दे सकता हूं, इसको ध्यान में रखेंगे तो आपका प्रेम बढ़ेगा। तो इसलिए ये बात ध्यान रख लीजिए कि आपकी ज़िंदगी को ऊंचा उठाने के लिए आपके जीवन में कोई ना कोई नियम जरूर होना चाहिए और उस नियम के साथ में आप हर दिन अपने ऊपर कुछ प्रयोग शुरू कर दें और 21 दिन के प्रयोग अगर आप करते हैं तो आपके अंदर बहुत बड़ा चमत्कार जैसा कार्य शुरू होता है। सभी भक्तों के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं और सभी को आमंत्रित कर रहा हूं मैं ऋषिकेश हिमालय गंगा तट पर बैठ कर के हम लोग प्रत्येक वर्ष की तरह इस बार फिर साधना में, ध्यान साधना में शामिल होंगे। यह कार्यक्रम रहेगा 17 नवंबर से 20 नवंबर 2022। तो आप परमार्थ निकेतन में गंगा तट पर और हिमालय के उस आंगन में जहां श्रद्धा भाव से प्रत्येक वर्ष हम लोग साधना करते हैं, इस बार की साधना बहुत ही बहुत अद्भुत होने वाली है। उसके संबंध में अलग से आपको जानकारी देंगे क्या-क्या लाभ आपने उसमें प्राप्त करना है। बस अब से तो इस समय यही निवेदन करूंगा कि आप लोग तैयारी कर लीजिए और जो लोग हिमाचल में नहीं जा पाए थे, मनाली नहीं जा पाए थे, तो उन सब के लिए अवसर है कि वो ऋषिकेश अवश्य पहुँचे। और इस बार इस बात का भी ध्यान में रखा गया है कि पहले जैसे जो है वो एक समय होता था कि जब बहुत भीड़ भाड़ हो जाती थी गंगा तट पर, इस बार ऐसी तिथियां रखी गई हैं कि जिससे आपको पूरा अवसर मिल सके और शांति में आप जो है वहाँ साधना भी कर सकें, गंगा स्नान भी हो सके और वहाँ की aarti में भी भाग ले सकें। तो आप सभी के लिए बहुत बहुत आशीर्वाद, मंगल कामनाएं और आमंत्रण भी।